हाई गाईस मैं आज एशन सुड़ी आप जिदे इस वीडियो पर जमा करेंगा यह वोश्ट जिदा मेरी वीडियो पर सान लगें वीडियो लाइब सिप्स्राइब शेयर तो कमेंट करें तो चलिए वीडियो रिस्टार कर दें हाई गाईस वेल्कम बैक टू माई चानल कैसे हुआ आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में आपके साथ जशन की हेर वाश की वीडियो शेयर कर रही हूं होप आपको मेरी यह वली वीडियो अच्छी लगी अगर वीडियो हो सके तो वीडियो को शेयर भी कर देना तो काफी टाइम बात मैं हिएर वाश की वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूं आपकी बहुत ज़दा रिक्वेस्ट आ रही है कि आप जशन की हेर से लिडियो देख ना चाहते हैं तो आप सब की रिक्वेस्ट पर ही मैं आज हेर की वीडियो बना रही हूँ होप आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी और होप आपने अभी तक चैनल को लाइक भी कर दिया होगा वीडियो को लाइक कर दिया होगा तो देखे फ्रेंट सबसे पहले आप देख सकते हैं जशन के लॉंग स्वांग हेल्दी हेर उसके बाल और उसके बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं पूरा वीक उसके बाल कवर रहते हैं जुड़ा करके रखता हैं जिस वज़ा से उसके बाल बिल्कुल नीट अंड क्लीन रहते हैं मुझे वीक में दो बार हेर वाश करवाने की जरुरत नहीं पड़ती है आप उसकी बालों की लेंथ देख सकते हैं कि बालों की लेंथ आगे से और भी ज़्यादा इंक्रीज हुई है बहुत ज़्यादा लंबे बाल उसके हो गए हैं तो हेर वाश के लिए मैंने यहां पर आयूर हरबर शेंपू का यूज किया है बहुत ही ज़्यादा अच्छा वला शेंपू है बहुत ज़्यादा अच्छे लेगे हैं पिछले एक साल से अपने बच्चों को यही शेंपू यूज कर रही हूं इसे उनके बाल काफी ज़्यादा हेल्दी रहते हैं तो शेंपू को मैंने पानी में मिक्स कर लिया है अजशन के बालों में काफी ज़्यादा ओईल लगा वाश के हुए तो जब सबसे पहले मैंने शेंपू किया तो इतनी ज्यादा जाग नहीं हुई है क्योंकि फर्स्ट वाश से जिस्ट जितनी डिस्ट वगएरा और वही निकलता जब मैं सेकंड वाश करूंगी तब उसके बालों में बहुत अच्छी जाग होगी शेंपू अच्छी沒關係 आख़ा जेट ब्लैक को बहुत की है सबस्क्राइब करतीं मैं शेंपू की है उससे मैंने थोड़ी सी मसाज की आप किए ताकि ऑल वगएरा नीकल आए माने यहां पर तोड़ा सा घरमपानी की इ्द अनकि क्योंकि आइज कर बच्चों को तो अभी भी ठंड लगती है और जशन के बाल बहुत ज़्यादा लंबे हैं तो गरम पानी से उसके बाल काफी ज़्यादा नीट अंड क्लीन हो जते हैं बाल अच्छी तरह से मतलब जितनी डॉस्ट वगरा है वो निकल जती है तो एक बार मैंने शेंपू यूज कर लिया मुझे दूसरी बार शेंपू का यूज करना है आप सब जशन की वीडियो देखना चाहते थे तो आप सब की रिक्वेस्ट पर ही मैंने ये वली वीडियो बनाई है तो आप प्लीस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और जिन कि ये विला शेंपू मुझे परसनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है मेरे बच्चों को सूट कर गया ये विला शेंपू बाल काफी ज़्यादा अच्छे रहते हैं हेर फॉल की प्रॉब्लम बिलकुल भी नहीं इस शेंपू से होती है बलकि अगर आपके हेर फॉल क प्रॉब्लम है तो वो खतम हो जाएगी ये विला शेंपू इतना ज़्यादा अच्छा है इसली आप लोकल मार्के स्चोर से ये विला शेंपू बाई कर सकते हैं और काफी ज़्यादा रीजनेबल प्राइस पर आप इसे बाई कर सकते हैं आप चाहे तो वान केजी की किया तो मैं बहुत अच्छी तरह से उसके बालों पर मसाज करूंगी ताकि जितनी भी डॉस्ट है और वो सारा निकल जाए सारी निकल जाए उसके बाल बिल्कुल नीटन क्लीन हो इसके बाद मैं उसके बालों को अच्छी तरह से नैच्रली सूखने दूंगी कम से कम चार और 5 घंटों के लिए क्योंकि उसके बाल बहुत ज़्यादा है बालों को सूखने में काफी जढ़ा टाइम लगता है तो मैं ड्राइर वग्यारा का यूज नहीं करते हूं naturally प्रफिली उसके बालों को सूखने देती हूं एर ड्राइ होने देती हूं तो आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छी तरह से मां उसके मसाज कर रही हूं बालों की लैंथ काफी ज्यादा लंबी है जिस वज़ा से शैंपू भी ज्यादा यूज होता है तो मैं हफ्ते में एक पाल गंदे हो जते हैं आप चाहिए था अपने बच्चों के लिए यह व्यादा यूज कर सकते हैं बिलकुल नैचुरल शैंपू है इसके इंग्रेडियंट्स बहुत ही ज्यादा अच्छे हैं आमला शीका का यह रिठा से यह शैंपू बना हुए है इसके तो मैं पिछले एक साल से ये वाला शेंपू यूज कर रही हूँ, काफी बॉटल्स हमने इसके यूज कर लिए है, वान केजी वाली बॉटल हम इसके लिए आते हैं, और काफी टाइम निकल जाता है ये वाला शेंपू, जशन के बालों की लेंथ तो दिन बर दिन बढ़ती जा रही है, उसके एज के अकॉर्डिंग उसके बाल बहुत ही ज़्यादा लंबे हैं, तो उसके लिए कैरी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, बट जैसे ही उसके बाल बिल्कुल सूख जाएंगे, मैं ऑईलि कंडिशनर का मैं यूज नहीं करती हूँ, अपने बेटे को यूज बिल्कुल भी नहीं करती हूँ, एक-दो बार मैंने कंडिशनर का यूज की है, बट मुझे ऐसी कोई नीड लगती नहीं है, कंडिशनरem getting to your face, just my shampoo का यूज करती हूं, और ऑइल, जो आम अच्छा बाल ए MY aspiratewall है आमला ऐरि मैं उसके बालों में ज्याधा यूज करती हूं या फिर मैं उसके बालों में यूज करती हूं इन सबी चीज़ों से उसके बाल काफी ज़दा हेल्दी रहते हैं आप सबको जेशिन की हेर वाश की वीडियो काफी ज़दा अच्छी लगती है तो मैं कोशिश करूँगी कि फ्यूचर में भी मैं आपके साथ ये सारी वीडियो शेयर करूँ तो देखे सारा शेंपू अच्छी तरह से निकल चुका है और लास्ट में पानी को मैं निकाल कर बालों में से पानी को निकाल कर एक उसके बन बना दूँगी इसके बाद मुझे टावल ड्राइंग करनी है आई होप फ्रेंट्स आपको मेरी येवली वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना तो चलिए फ्रेंट्स मिलूँगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ तो तब तक के लिए थेंक्यू बाई